क्वेश्चन नंबर वन है, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त अपने पद पर बना रह सकता है कब तक? पाँच वर्ष या बासठ वर्ष, पाँच वर्ष या पैंसठ वर्ष, चार वर्ष या बासठ वर्ष, चार वर्ष या पैंसठ वर्ष। इनमें से जो भी पूरा हो जाए अपने पद पर यह बना रहता है, लेकिन कब तक? तो ये चार वर्ष या पैंसठ वर्ष, इनमें से जो भी पूरा हो जाए, या तो उसकी पैंसठ वर्ष की आयु पूरी हो जाए या फिर उसका कार्यकाल चार वर्ष का पूरा हो जाए, तब तक ये अपने पद पर बना रहेगा। इससे आगे जाएगा तो पद से निष्कासित हो जाएगा, मतलब पदमुक्त हो जाएगा। तो केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, जिसको बोला जाता है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन का जो अध्यक्ष होता है, अपने पद ग्रहण करने की तिथि से चार वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु, इनमें से जो भी पूरा पहले हो जाए तब तक अपने पद पर बना रहता है। इसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो इसकी नियुक्ति वही सर्वे सर्वा जो है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और तीन सदस्य समिति की सिफारिश पर की जाती है। इस समिति में प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्ष का नेता वे केंद्रीय गृह मंत्री होते हैं। तीनों के नाम याद रखना। प्रधानमंत्री बैठेगा, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त को चुनना है तो लोकसभा में विपक्ष का नेता बैठेगा और केंद्रीय गृह मंत्री भी बैठेगा, होम मिनिस्टर। दूसरा प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुच्छेद 243 एक के अनुसार पंचायतों की वित्त स्थिति की समीक्षा के लिए वित्त आयोग का गठन कब किया जाता है बताइए। कब किया जाता है? हर पाँचवें वर्ष की समाप्ति पर किया जाता है। हर पाँच वर्ष में किसके द्वारा? भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। तो भारत के संविधान के अनुच्छेद 243 फर्स्ट के अनुसार वित्त स्थिति की पुनरावलोकन के लिए वित्त आयोग का गठन का प्रावधान है। राज्य का राज्यपाल संविधान, जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम हुआ था उन्नीस सौ बयानवे के प्रारंभ से एक वर्ष के भीतर यथाशीघ्र और तत्पश्चात प्रत्येक पाँचवें वर्ष की समाप्ति पर वित्त आयोग का गठन करेगा, जो पंचायतों की वित्त स्थिरता का पुनरावलोकन करेगा। ये राज्यों की बात हो रही है क्या? हाँ, पंचायतों की वित्तीय स्थिति की बात हो रही है तो राज्यपाल करेगा। केंद्र सरकार के सेंट्रल की बात होगी तो राष्ट्रपति करेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, हमारे संविधान के किस भाग में तीन सोपानों में पंचायतें बनाने का, पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई? किसमें की गई है बताइए, कौन से भाग में, संविधान के किस भाग में? तो संविधान के भाग नौ में तीनों सोपानों पर पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है। देखिए, संविधान के भाग नौ में तीन सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है। संविधान के भाग नौ के तहत जो अनुच्छेद है दो सौ तैंतालीस ख में प्रावधान किया गया है कि प्रत्येक राज्य में ग्राम, मध्यवर्ती और जिला स्तर पर इस भाग के अनुसार पंचायतों का गठन किया जाएगा। और त्रिस्तरीय समिति पंचायत में बहुत पूछते हैं, बलवंत राय मेहता ने दी है। क्वेश्चन नंबर फोर है, स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? कौन थे? पुरुषोत्तम दास टंडन, इनका नाम याद रखना। देखिए, जब भारत स्वतंत्र हुआ फिर उत्तर प्रदेश राज्य के जो प्रथम विधानसभा अध्यक्ष पुरुषोत्तम दास टंडन थे, जो इस पद पर 31 जुलाई 1937 से 10 अगस्त 1950 तक रहे, और नफीसुल हसन दूसरे तथा मदन मोहन वर्मा पाँचवें विधानसभा अध्यक्ष थे। तो ये थे पाँचवें मदन मोहन वर्मा, नफीसुल ये दूसरे थे और प्रथम थे पुरुषोत्तम दास टंडन।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, उच्चतम न्यायालय मतलब सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट में संविधान के निर्वाचन से संबंधित मामलों की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? कितनी होनी चाहिए? कम से कम पाँच होनी चाहिए। तो उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वाचन से संबंधित मामलों की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम पाँच होनी चाहिए। ऐसा कहाँ लिखा है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद 145 के थर्ड में लिखा है ऐसा। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद पर नियुक्ति के पात्र बनने के लिए किसी जज को उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कितने वर्षों की सेवा आवश्यक होती है? सुप्रीम कोर्ट का आपको जज बनना है तो आपको हाई कोर्ट में कितने वर्षों तक जज रहना होगा? पाँच वर्षों तक, या फिर इसके अलावा अगर या में देखा जाए तो दस वर्षों तक वकील रहना पड़ेगा हाई कोर्ट में। तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा उच्चतम न्यायालय के परामर्श के अनुसार की जाती है और न्यायाधीश पद पर नियुक्ति के लिए कम से कम पाँच वर्ष का उच्च न्यायालय में न्यायाधीश रहना या दस वर्ष के लिए अधिवक्ता मतलब वकील के रूप में कार्य करना आवश्यक है। सातवां प्रश्न है, इनमें से किसको विधानसभा का सत्रावसान करने की शक्ति होती है? विधानसभा का सत्रावसान की बात हो रही है मतलब राज्यों की बात हो रही है, कौन करेगा? जैसे सेंट्रल में कौन करता है लोकसभा का सत्रावसान? राष्ट्रपति। तो राज्य में कौन करेगा? राज्यपाल, गवर्नर। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के अनुसार विधानसभा का सत्र आहूत करना, सत्रावसान करना और विघटन करने की शक्ति, ये तीन बातें याद करना। तीनों के तीनों को राज्यपाल करेगा राज्यों में और केंद्र में करेगा राष्ट्रपति। किसी भी सत्र की अंतिम बैठक और आगामी सत्र की प्रथम बैठक के लिए नियत तारीख के बीच छः माह से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। और विधानसभा के प्रत्येक सत्र की प्रथम बैठक राष्ट्रगान से प्रारंभ होती है और सत्र के अंतिम बैठक राष्ट्रगान से ही समाप्त होती है। क्वेश्चन नंबर आठ है, एक ग्राम पंचायत में ग्राम के वार्डों से, एक ग्राम पंचायत में, एक ग्राम नहीं है ये, एक ग्राम पंचायत में ग्राम के वार्डों से चुने हुए कितने सदस्य होते हैं जिन्हें पंच कहा जाता है? बताइए कितने होते हैं? पाँच से बीस होते हैं या फिर सात से सत्रह तक होते हैं? देखिए सात से सत्रह तक होते हैं लोग। तो एक ग्राम पंचायत में पंच, ग्राम के वार्डों से चुने हुए जो सदस्य होते हैं वो सात से सत्रह होते हैं जिन्हें पंच कहा जाता है। ऐसा नहीं कि पाँच लोग होंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, संविधान का बावनवां संविधान संशोधन किससे संबंध रखता है? तो ये दल बदल कानून से संबंध रखता है। अगर अनुसूची की बात की जाए तो दसवीं अनुसूची। एक संविधान संशोधन अधिनियम हुआ था, बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम, जो दल बदल से संबंधित है। राजनीतिक दल बदल की राजनीति, राजनीतिक दल बदल की राजनीति, राजनीतिक गतिविधियों की गंभीर समस्या से बचने के लिए बावन संविधान संशोधन अधिनियम कब किया गया है? उन्नीस सौ पचासी में किया गया। और इक्यानवे संविधान संशोधन द्वारा जो दो हज़ार तीन में दल बदल के लिए दो तिहाई सदस्य संख्या निर्धारित कर दी गई। याद रखना, राजनीतिक है ये।
क्वेश्चन नंबर टेन है, किसी नए राज्य के गठन के लिए संविधान, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में संशोधन करने की आवश्यकता होती है? तो प्रथम प्रथम अनुसूची में संशोधन करना पड़ेगा। देखिए, किसी नए राज्य के गठन के लिए संविधान की प्रथम अनुसूची में संशोधन करने की आवश्यकता होती है। प्रथम अनुसूची में एक से चार अनुच्छेद तक फैले हैं और भारत के राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों की सूची, उसकी सीमा में परिवर्तन और उस परिवर्तन को करने के लिए जरूरी कानूनी प्रक्रिया का प्रावधान इसमें है। एक से चार अनुच्छेद पाँच से शुरू हो जाती है नागरिकता, भाग दो। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, इनमें से कौन सा संघ सूची के तहत कोई विषय नहीं है? परमाणु ऊर्जा संघ सूची का विषय है, विदेशिक मामले संघ सूची का विषय है, युद्ध और शांति भी संघ सूची का विषय है, सार्वजनिक स्वास्थ्य संघ सूची का विषय नहीं है, क्योंकि सार्वजनिक स्वास्थ्य जो है वो राज्य सूची का विषय है। परमाणु ऊर्जा, विदेशी मामले, युद्ध और शांति, संचार, ये संघ सूची के मुख्य विषय हैं। संघ सूची में सत्तानवे विषय सम्मिलित हैं, जबकि राज्य सूची में छियासठ विषय और समवर्ती सूची में सैंतालीस विषय सम्मिलित हैं। ऐसा विषय जो इन तीनों सूची में किसी में भी शामिल नहीं है वो अपशिष्ट विषय के अंतर्गत उसको शामिल किया जाता है। और कई बार बताया कि राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने की जिम्मेदारी राज्य सरकार की, केंद्र सूची के विषय पर कानून बनाने की जिम्मेदारी केंद्र सरकार की होती है। अगर कोई कानून बनाना है तो उसमें राज्य सरकार और केंद्र सरकार के बीच ठन जाती है, द्वंद्व की स्थिति पैदा हो जाती है, तो जो नया कानून बनेगा वो केंद्र के अनुसार बनेगा, ना कि राज्य के अनुसार। और ऐसे नए बने कानून को ना तो राज्य सूची में डालेंगे, ना ही संघ सूची में डालेंगे और ना ही समवर्ती सूची में डालेंगे। ऐसे कानून को डालते हैं अपशिष्ट विषय के रूप में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, हाथ से मैला उठाने के कार्य को भारत में कब से प्रतिबंध किया गया? ये किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में, कानून आया था इसके लिए। तो हाथ से मैला उठाने के कार्य को भारत में मैला ढोने वाले के रोजगार और शुष्क शौचालय निषेध अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में प्रतिबंधित कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारत के भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था? कब किया गया? 1956। और पहला कौन सा बना? आंध्र प्रदेश। राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन द्वारा भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में किया गया। विदित हो कि भाषा के आधार पर प्रथम आंध्र प्रदेश का पृथक राज्य के रूप में सृजन उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारत का, भारत सरकार का मुख्य विधि अधिकारी होता है। ये का बिना मतलब लग गया यहाँ पर। भारत सरकार का मुख्य विधि अधिकारी कौन होता है? सभी को पता होगा, ये होता है महान्यायवादी, जिसको बोलते हैं AG, attorney general of India. भारतीय संविधान के अनुच्छेद 76 में इसका प्रावधान है। और भारत का महान्यायवादी जो होता है भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार होता है। देखिए, संविधान के अनुच्छेद 76 के अनुसार भारत सरकार को कानूनी मामलों में परामर्श देने के लिए राष्ट्रपति महान्यायवादी की नियुक्ति करते हैं। यह भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है। इन्हें अपने कर्तव्यों के पालन में भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार है। और ये भारत के राष्ट्रपति के प्रसाद पयंत्र याद रखना। राज्यपाल भी राष्ट्रपति के प्रसाद पयंत्र है, प्रधानमंत्री भी राष्ट्रपति के प्रधान पयंत्र, और प्रधानमंत्री के जितने भी साथी हैं ना, मंत्रीगण, कैबिनेट मंत्री, वो सब के सब राष्ट्रपति के प्रसाद पयंत्र हैं।
ऐसा संविधान में ही लिखा है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, भारतीय संविधान का भाग दो किससे संबंधित है? तो अभी तो बताया था नागरिकता से संबंध रखता है ये, और पांचवा अनुच्छेद यहाँ से शुरू होता है। तो भारतीय संविधान का भाग दो नागरिकता से संबंध रखता है। नागरिकता के संबंध में भारतीय संविधान के भाग दो में अनुच्छेद पाँच से लेकर अनुच्छेद ग्यारह तक का उल्लेख है। और भारत में एकल नागरिकता की व्यवस्था है। अगर ग्यारह की बात आती है बारहवां अनुच्छेद तो उससे शुरू हो जाते हैं मौलिक अधिकार और भाग जुड़ जाता है उसमें तीन। नेक्स्ट भाग दो के बाद तीन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सेवानिवृत्ति होने की आयु कितनी है? तो कितनी है? पैंसठ वर्ष। हाई कोर्ट की कितनी है? बासठ वर्ष है। लेकिन अगर सुधार करना न्यायिक व्यवस्था में तो हाई कोर्ट के जो जजों की आयु है उसको भी बढ़ाकर बासठ से पैंसठ कर दिया जाना चाहिए। बहुत सारे लाखों जो केस है वो पेंडिंग है, क्योंकि जज ही नहीं है इंडिया में। क्वेश्चन explanation देख लो इसकी। भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त अपने पद पर छः वर्ष या अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष जो भी पहले पूरा हो जाए अपने पद पर बने रहते हैं, उन्हें उसी रीति से हटाया जा सकता है जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए वर्णित है। सत्रहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन संसद की लोक लेखा समिति की बैठक में उपस्थित रहता है? इसका आंसर तो सभी को पता होगा, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। लोक लेखा समिति की बात हो रही है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक संसद की लोक लेखा समिति की बैठकों में भाग लेते हैं और भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनचास में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के कर्तव्य एवं शक्तियाँ वर्णित हैं। लेकिन भारत का एक सीएजी होगा, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होगा, तो वो कहाँ लिखा है? वो अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस में लिखा है। इसके कार्य और इसकी शक्तियाँ क्या होंगी, तो वो अनुच्छेद एक सौ उनचास में लिखा है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, भारत में उच्चतम न्यायालय का उद्घाटन किस तिथि में हुआ था? स्वतंत्र भारत की बात हो रही है। कब हुआ था? यह हुआ था 1950, 28 जनवरी 1950 को। तो भारत में सुप्रीम कोर्ट का उद्घाटन 28 जनवरी 1950 को हुआ था। है कहाँ ये? दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसको? राष्ट्रपति को नहीं, प्रधानमंत्री को नहीं, संसद को नहीं, फिर किसको? सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट को। संविधान की व्याख्या का अंतिम अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को है। सर्वोच्च न्यायालय को संविधान का संरक्षक घोषित किया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार किसके द्वारा बढ़ाया जा सकता है? संसद द्वारा विधि बनाकर। कैसे? संसद द्वारा विधि बनाकर, कानून बनाकर। तो भारत की सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार संसद द्वारा विधि मतलब कानून बनाकर बढ़ाया जा सकता है। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ अड़तीस के अनुसार संसद विधि द्वारा सर्वोच्च न्यायालय को अतिरिक्त अधिकारिता और शक्तियाँ प्रदान कर सकती है।